आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार क्या जीट का है आपने दर्ज की क्या कहना है फिर यह जीत है एक है ड़्य कारताओं century साथ चुनाव लड़े जो हमारे प्रमुक भिधायत सर्व लोगों ने बहुत मज्बूती के साथ बहुत बहुत इस्ट रजी के साथ चुनाव लड़े एक एक ओर्टर से संपर किया और जो हमारी भारती जनता पार्टी के पक्ष में मतदान किया कराया उन सबकी जीत है उनको सबको धन्यवाद और उनकी सबका आभार और उस देख रहे हैं सब खुशी में सामिल भी हो रहे हैं और हम कोशिश करेंगे कि जो यह भरोसा उन्हें ने जताया है मैं जानता कि भारती जनता पार्टी की नीती रीती से प्रभावित हो करके लोगों ने जिताया है तो मैं समझता हूं कि उनकी उनका भरोसा काइम रहेगा और तेजी से विकास का कार और तमाम कार जो हो हैं वो छोंगे समाजवादी पार्टी के लोग इस बरोसे के साथ थे जैसे पहले 2016 में उन्हें ने किया था दोजार सोला में जब चुना हुआ था और दोजार सोला के समय तो गुंडा कर दी ये सब के बतावलत उन्हें ने जीत हासिल कर ली थी उन्हें ऐसा ही सोचा था लेकिन इस भार आशान नहीं हो सकता क्योंकि इस वार उत्तर प्रदेश के मुक्मंत्री होगी आदितनाच जी तो गुंडा कर दी तो हो नहीं दखती इसलिए लोग ठांतिक तरीके से चुना हुआ भारती जन्ता पार्टी को वीजेश के क्या एजंटर है अब हागे के एजंटर हमारी सरकार तह कर चुकी तह कर रही हमारी सरकार अच्छा काम कर रही आगे तमाम योजनाया है उसी वोटर थे उनके बीच गए थे एक एक वोटर से मुलाकात की थी और भारती जन्ता पार्टी की नीतियों पर ही यह चुनाओ भी बीजेपी ने जीता है लेकिन सबसे हैं बात यह कि समाजवादी पार्टी ने काफी कोशिशे जरूर कर दी थी लेकिन उनका कुछ इस चुना आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार